Hello friends, welcome back my YouTube channel technical Mustak. Friends, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि यदि आपके itel vision 1 में L6005 में यदि आपका इसमें लाउड स्पीकर वर्क नहीं करता है तो आप उसको किस तरीके से बिल्कुल सिंपल तरीके से आप इसको रिपेयर कर सकते हैं। दोस्तों वो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो दोस्तों वीडियो के साथ बने रहिए। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं ये है हमारे सामने इसका itel vision 1 का मदरबोर्ड और यहाँ पर है इसका लाउड स्पीकर। इसमें जो स्पीकर का वेज है उसको मैं आपको कंप्लीट बताने के साथ साथ आपको इतना अच्छा तरीके से समझाने भी वाला हूं कि आपको इसमें बिल्कुल भी कोई भी डाउट नहीं बचेगा। दोस्तों मैं इसका कंप्लीट वेज आपको बताता हूं, उसके बाद हम इसकी प्रॉब्लम और सॉल्यूशन के बारे में समझते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले इसके यहाँ पर जो इसका सीसी बोर्ड है, सीसी बोर्ड में ऊपर की तरफ आप देख सकते हैं ये दो एंटीने लगे हैं। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हैं ये दो एंटीने जो लगे हैं ये होते हैं हमारे स्पीकर के एंटीने। जो सबसे पहले इसकी पॉजिटिव वाली लाइन है वो ऊपर की तरफ आती है, ऊपर की तरफ पॉजिटिव वाली लाइन रहती है और ये नीचे वाला एंटीना ये रहता है हमारा माइनस का। तो सबसे पहले हम इसकी वेस को समझ लेते हैं। जो प्लस वाला एंटीना है वो इससे कनेक्ट होता है, उसके बाद इसका जो माइनस वाला एंटीना होता है वो इससे कनेक्ट होता है। ठीक है दोस्तों, और उसके बाद ये प्लस वाला एंटीना इसकी जो सीसी बोर्ड है उसके पीछे की साइड में आ जाता है। पीछे की साइड में मैं आपको अच्छे से बताने की कोशिश करूँगा, ठीक है। और उसके बाद ये माइनस वाली सप्लाई भी इसके पीछे की तरफ आती है। ये देखिए पीछे की तरफ जो दोस्तों यहाँ पर ये वाला जो कैपेसिटर है, ठीक है, आप देख सकते हैं जो प्लस वाली सप्लाई है वो तो आती है हमारे इस वाले पॉइंट पर। ठीक है, जो अच्छे से आप देख लीजिए ताकि आपको कुछ भी डाउट ना बचे। मैं इसको रेड कलर वापस कर लेता हूँ। ये देखिए जो प्लस वाली सप्लाई आती है वो पीछे की तरफ यहाँ पर इस वाले कैपेसिटर में आती है और उसके बाद इसकी जो माइनस वाली सप्लाई है वो हमारे ऊपर के इस कैपेसिटर के इस वाले पॉइंट पर आती है। ठीक है, और उसके बाद दोस्तों जो हमारे इसमें प्लस वाली सप्लाई है वो आ जाती है, आप समझ लीजिए, ठीक है, इस कैपेसिटर के बाद आती है हमारे यहाँ पर इस कनेक्टर के, यहाँ पर देख सकते हैं ये वाला जो कनेक्टर है, इस कनेक्टर के यहाँ पर सबसे पहले इसकी जो माइनस वाली सप्लाई है, जब हम दूसरे ये इन तीनों पॉइंट पर यहाँ पर इसकी माइनस वाली सप्लाई आती है और यहाँ पर इसके इन तीनों पॉइंट पर आती है इसकी प्लस वाली सप्लाई। ठीक है, इसमें आती है प्लस वाली सप्लाई और उसके बाद दोस्तों ये जाती है हमारे यहाँ पर इसकी तरफ, आप देख सकते हैं ऊपर की तरफ यहाँ पर तीन नंबर पर, ठीक है, आप यहाँ पर देख सकते हैं वो ये जो तीन नंबर है ये है हमारे स्पीकर की माइनस वाली लाइन। ऊपर की तरफ जो तीन पॉइंट है ये तो आगे हमारे स्पीकर की माइनस वाली लाइन के आगे, और उसके बाद जो इसके प्लस वाले हैं वो आते हैं हमारे यहाँ पर इन तीनों पॉइंट पर। पहले दोस्तों आप इसके वेस को कंप्लीट समझ लीजिए, मैं आपको इतना अच्छा तरीके से समझाऊंगा कि आपको कुछ इसमें कुछ भी डाउट नहीं बचेगा, इसलिए पहले वीडियो को अच्छे से समझ लीजिए और उसके बाद ही अपने मोबाइल में वर्क करें। तो सबसे पहले उसके बाद दोस्तों ये प्लस वाली सप्लाई है जो हमारे स्पीकर में इस तरीके से होती है और उसके बाद ये प्लस वाली सप्लाई इसके पीछे की तरफ, इसके पीछे की तरफ आप देख सकते हैं यहाँ पर ये हमारा सीपीयू यहाँ पर जो लगा है, उसके नीचे की तरफ आप देख सकते हैं यहाँ पर ये वाला जो आईसी है, ठीक है, यहाँ पर जो आपको पीछे की तरफ जो ये वाली आईसी आपको जो दिखाई दे रही है, ये वाले हैं हमारी साउंड आईसी, ये वाले हमारे इसकी साउंड आईसी हैं जो आप देख सकते हैं। उसमें जो प्लस वाली सप्लाई है, ठीक है, स्पीकर की जो प्लस वाली सप्लाई है वो आ जाती है हमारे यहाँ पर इस वाले कैपेसिटर में, ठीक है। आप ऊपर की तरफ देख सकते हैं ये वाला कैपेसिटर जो लगा है ये वाला, ठीक है, यहाँ पर हमारे इसकी स्पीकर की प्लस वाले आ जाती है, ठीक है। मैं यहाँ पर आपको लिख देता हूँ ताकि आपके कुछ भी इसमें डाउट नहीं बचेगा। और इसी तरीके से यहाँ पर इसकी, यहाँ पर इस वाले कैपेसिटर पर आती है हमारी इसकी माइनस वाली सप्लाई। मैं यहाँ पर डॉट कर देता हूँ ताकि आपको समझने में आसानी हो जाए, ठीक है। यहाँ पर हमारे प्लस वाली सप्लाई आती है और यहाँ पर आती है हमारी माइनस वाली सप्लाई। और उसके बाद दोस्तों ये माइनस वाली सप्लाई हमारे इस कोयल में आती है, यहाँ पर इस कोयल में जाती है और इस कोयल ये सीरीज में रहती है और इसके इधर वाले पॉइंट से लेकर जाती है हमारे सीधे इस साउंड आईसी के अंदर। और इसी तरीके से दोस्तों यहाँ पर इसकी जो माइनस वाली सप्लाई है वो माइनस वाली सप्लाई यहाँ से जाती है हमारे इस, सॉरी यहाँ से जाती है हमारी इस साउंड इस वाली कोयल के अंदर, ठीक है, इस वाली कोयल में आती है और उसके बाद इस वाली कोयल के इस वाले पॉइंट पर जाती है और उसके बाद हमारी साउंड आईसी में आ जाती है। तो इस तरीके से दोस्तों हमारे इसमें स्पीकर की लाइन होती है और दोस्तों आप स्टेप बाय स्टेप चेक करके अपनी प्रॉब्लम को आसानी से सोल्व कर सकते हैं। इस तरीके से हमारे इसमें स्पीकर का वेज होता है। और दोस्तों अगर आपको इसमें कंप्लीट समझना है कि हमें इसकी प्रॉब्लम, आपको ट्रैक तो मालूम हो गया कि हमारे इसमें ट्रैक किस तरीके से जा रहा है। अब अगर इसकी प्रॉब्लम और सॉल्यूशन के बारे में अगर आपको समझना है, अगर मैं यहाँ पर समझाऊंगा तो वीडियो बहुत लंबा हो जाता है, इसलिए दोस्तों चलो ठीक है मैं आपको समझा ही देता हूँ क्योंकि मुझे अधूरा ज्ञान देने की इतनी आदत नहीं है। तो सबसे पहले आप इसको अच्छे से समझ लीजिए जो मैंने यहाँ पर समझाया है। जो ये हमारे स्पीकर का होता है वो लाउड स्पीकर यहाँ पर कनेक्ट होता है। इसकी जो प्लस वाला एंटीना ऊपर की तरफ होता है और इसका माइनस वाला यहाँ नीचे की तरफ होता है। और उसके बाद जो प्लस वाले है इसके पीछे की तरफ, इस सीसी बोर्ड के पीछे की तरफ जो ये वाला कैपेसिटर लगा है यहाँ पर, ठीक है, ये वाला जो कैपेसिटर लगा है इस कैपेसिटर के इस वाले पॉइंट पर यहाँ पर आ जाती है और उसके बाद माइनस वाली सप्लाई इस वाले पॉइंट पर आती है और यहाँ से जाती है दोस्तों हमारे इसमें यहाँ पर इस कनेक्टर के इस वाले पॉइंट पर। तो ये तीन है, इनमें माइनस आ जाती है और इसमें प्लस आ जाती है। अब दोस्तों यदि आपके इसमें आ, मैं आपको बताऊं कि सबसे पहले आपको बैटरी को निकाल देना है, मल्टीमीटर को ग्राउंड पर सेट करके आपको ग्राउंड रीडिंग चेक करनी है। अगर दोस्तों आपके यहाँ पर बीप आ रही है तो दोस्तों इस वाले कैपेसिटर के शॉर्ट होने की वजह से भी आ सकती है, आपको इस पर इसको हटा देना है। हटाने के बाद आपकी प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी। अगर ये बोर्ड सीसी से और उसके बाद अगर दोस्तों इसको हटाने के बाद भी अगर आपकी बीप आ रही है तो उसके बाद दोस्तों ये प्रॉब्लम आती है। यहाँ पर इस प्लस वाले लाइन का जो ये वाला कैपेसिटर है, एक छोटा सा आप जो देख पा रहे हैं यहाँ पर ये वाला जो कैपेसिटर है इसके शॉर्ट होने की वजह से यहाँ पर आती है। और उसके बाद दोस्तों आपको ग्राउंड रीडिंग भी यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप आपको चेक कर लेनी है। तो दोस्तों अगर आपको फिर भी अगर डिटेल वीडियो चाहिए तो मैं आपको एक लिंक दे देता हूँ मेरे कमेंट नीचे डिस्क्रिप्शन में, तो आप वहां जाकर मैंने एक Redmi Note 9 Pro उसको कंप्लीट आपको समझाया है। उसमें आप देख सकते हैं मैंने प्रैक्टिकल वीडियो समझाया है जिससे आपको समझने में आसानी होगी। आप उस तरीके से वहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर कंप्लीट बताया नहीं जा सकता है, फिर भी दोस्तों अगर इसी में आपका कुछ डाउट रह जाते तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना कि पक्का सौ परसेंट आपको इसी पर वापस एक वीडियो और बनाना चाहिए। तो मैं वापस पर्टिकुलर वीडियो, बस आप अगर एक दो बंदे भी अगर कमेंट करते हैं तो मैं पर्टिकुलर वीडियो इसी पर वापस इसी मॉडल पर सेम वापस लाऊंगा, जिससे आपको समझने में बहुत आसानी हो जाएगी। तो दोस्तों मिलते हैं इसी तरह के और हेल्पफुल वीडियो के साथ। तो दोस्तों तब तक के लिए। टेक।